इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. LDAP 10 टैबलेट एक ट्राइसाइक्लिंक एंटी डिप्रेसंट है. इस दवा की अलग-अलग खुराक अवसाद, नियूरोपेथिक दर्द और माइग्रेन जैसी विभिन समस्याओं के इलाज और रोक्थाम में मदद करती है. LDAP 10 टैबलेट आम तोर से सोने से पहले ली जाती है क्योंकि यह आपको नीन का एहसास करा सकती है. इसे भूजन के साथ अत्वा बिना लिया जा सकता है. खुराक और आपको इसे कितनी बार लेने की आवश्यक्ता है यह आपके डॉक्टर द्वारा तै किया जाएगा ताकि आपको अपने लक्षनों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके. प्रारम्भिक खुराक को नजदी की देखरेक में बड़ी सावधानी के साथ बढ़ाया जाना चाहिए. यह दवा तुरंद काम नहीं कर सकती है और पूर्ण प्रभाव प्राप्त करने में कई सब्ताह लग सकते हैं. आपको इसे कितने समय तक उप्योग करने की आवश्शक्ता है यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं. लिकिन यह महत्वपून है कि आप ठीक महसूस होने पर भी इस दवा को लेना जारी रखें. अपने डॉक्टर से बात किये बिना अचानक दवा लेना बन न करें. दवा को अचानक बन करने से आपकी स्थिती और खराब हो सकती है यह अन्यलक्शन हो सकते हैं. दवा को रोकने से पहले आपकी खुराग को संशोधित या धीरे-धीरे कम किया जा सकता है. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में मतली, कब्ज, पसीना, शुष्क मूह, नींद, कपकपी, चक्कराना, सिर्दद, भाशन विकार, आवास विकार, धर्कन, हिर्दै गती में वृध्धी, ओथोस्टेटिक हाइपोटेंशन और नाक बंध होना शामिल है यह आपको आकरामक या भ्रामित भी कर सकता है और कुछ लोगों में वजन बढ़ा सकता है यह दवा नशे की लट नहीं है, लेकिन यदि आप इसे अचानक लेना बंध कर देते हैं, तो आप अतिरिक दुषप्रभाव, यानि की वापसी के लक्षन का अनुभव कर सकते हैं अधिकांच सामान्य दुषप्रभाव हलके होते हैं, आपका डॉक्टर साइड इफेक्ट को रोकने या कम करने के तरीकों का सुझाव देने में सक्षम हो सकता है यदि वे आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं इस दवा से जुड़े गंभीर दुषप्रभाव दूरलब हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ओल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद